हे गाइस, आप सबका स्वागत है At Mix में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Labrador retriever के बारे में। अगर आपके पास पहले से Labrador retriever है या फिर एडॉप्ट करने वाले हो, दोनों ही केस में आपके लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाली है। इसे स्किप करने की गलती ना करें, क्योंकि ये गलती आपको और आपके डॉग को दोनों को महंगी पड़ सकती है। कई सारी बातें जानने को मिलेंगी, प्रॉब्लम्स बताऊंगा Labrador की, साथ साथ उनका सॉल्यूशन भी बताऊंगा, तो शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो ज़रूर देखेगा। आगे बढ़ने से पहले चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहते हैं, और वीडियो पे कमेंट और लाइक अभी कर दीजिए। Labrador retriever, ये डॉग ब्रीड एक रिट्रीवर डॉग ब्रीड थी, यानी कोई भी शिकारी अगर किसी चीज़ का शिकार करे, जैसे डक ले लिया, फिश ले लिया, तो ये डॉग ब्रीड उसे बिना खाए रिट्रीव करके लेके आ सके, इसलिए इन डॉग ब्रीड को ब्रीड किया गया था। ये डॉग ब्रीड का ओरिजिन की बात करूँ तो न्यू फाउंडलैंड से इन डॉग ब्रीड का ओरिजिन है। अब जानते हैं इनके वेट के बारे में। वेट इनका मेल में हो जाता है 29 से लेके 36 केजी तक और फीमेल में हो जाता है 25 से लेके 32 केजी तक। बात कर लूँ हाइट की, तो इन डॉग ब्रीड की हाइट हो जाती है 57 से लेके 62 सेंटीमीटर मेल में और 55 से लेके 60 सेंटीमीटर हो सकती है फीमेल डॉग ब्रीड में। ये कुछ बातें थी जो आपको ज़रूर जाननी चाहिए Labrador के बारे में। अब बात करते हैं प्रॉब्लम नंबर वन के बारे में। सबसे पहला, काफ़ी सारे लोग इन्हें फ्रेंडली ही समझते हैं, इसलिए सोचते हैं कि वो अटैक नहीं करेंगे, लेकिन ये बात नहीं है। अगर आपके पास एक Labrador retriever है तो उसके साथ आपको टाइम स्पेंड करना होगा। हालांकि आप स्ट्रेंजर हो, सोशलाइज जल्दी से हो जाएगा, लेकिन उसके साथ टाइम स्पेंड करना ज़रूरी है। वो आप पे अटैक भी कर सकता है किसी केस में, अगर उसको उसके लिए ख़तरा महसूस हो रहा हो, या फिर कुछ ऐसी चीज़ को छू लो उसकी सेंसिटिव, जैसे कि टेल को पकड़ लिया, लेग को पकड़ लिया, तो उसे छुड़ाने के लिए वो आपको बाइट करने की कोशिश कर सकता है। तो अब हमें क्या करना चाहिए, क्योंकि अगर आप इनको as a friendly dog breed की तरह ही ले रहे हो, आप फैमिली के लिए ले रहे हो, घर में रखने के लिए ले रहे हो, और आपको ऐसा डॉग ब्रीड चाहिए जो बिल्कुल बाइट ना करे, तो इसका solution सबसे ईजी है और इसमें आपको कुछ ज़्यादा मेहनत भी करनी नहीं पड़ेगी। इनका नेचर जैसे मैंने बताया फ्रेंडली होता है, यह अटैक नहीं करते ईजीली जल्दी से किसी पे भी। तो भी आपको इन डॉग ब्रीड की ट्रेनिंग और सोशलाइजेशन पे ध्यान देना है। ये दो करने से आपकी हाफ से भी ज़्यादा प्रॉब्लम जो है एग्रेशन के बारे में आ गई या फिर मिसबिहेवियर के बारे में आ गई, सारी प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो सकती है। अब सोशलाइजेशन कैसे करना है? सोशलाइजेशन आप दूसरे pets हो गए, एनिमल्स हो गए, या फिर आपके कोई फ्रेंड्स हो गए, फैमिली फ्रेंड्स हो गए, उनके साथ टाइम स्पेंड करने दीजिए। जितना उनके साथ टाइम स्पेंड करेंगे उतना ये जल्दी सोशलाइज होंगे। याद रहे, ट्रेनिंग में कभी भी लेट नहीं करना है। जितना जल्दी ट्रेनिंग दोगे उतना जल्दी सीखेगा भी और अच्छा भी रहेगा, वरना आगे आपको प्रॉब्लम आ सकती है। ट्रेनिंग देने से ये होगा कि आपकी बात मानेगा। कहीं अगर आप बाहर ले जा रहे हो, कोई गेस्ट आ जाए तो उनके ऊपर बार्क करता है कई बार और उनके पास चला जाएगा, लेकिन कुछ लोग डर भी सकते हैं पहले पहले, तो तब के लिए रोकने के लिए आप उसे स्टे बोलोगे तो रुक जाएगा। ऐसे कई सारे केसेस आ सकते हैं जिससे आपको ट्रेनिंग जो दी है आपके डॉग ब्रीड को बेनिफिट होगी। Labrador retriever का नेचर भी एग्रेसिव हो सकता है, इसलिए ये दोनों पॉइंट जैसे ही आप फॉलो कर लोगे आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। कई बार इनमें एंगर इशू भी आ जाते हैं तो वो सब सॉल्व हो जाएंगे।
नंबर टू पे आते हैं, वो है इन डॉग ब्रीड में हेल्थ प्रॉब्लम और ओबेसिटी की प्रॉब्लम ज़्यादातर देखने को मिलती है। तो इनका सॉल्यूशन भी मैं बताऊंगा। उससे पहले जानते हैं ओबेसिटी की प्रॉब्लम क्यों आती है और हेल्थ प्रॉब्लम्स किस कारण आते हैं। ओबेसिटी की प्रॉब्लम ओवर फीडिंग के कारण आती है। अगर आप अपने Labrador को ओवर फीड करा रहे हो, कुछ भी घर का खाना जो भी आपको मिल रहा है वो दे रहे हो, जैसे कि टेबल फूड दे रहे हो, ह्यूमन फूड कुछ जो डॉग ब्रीड के लिए टॉक्सिक होते हैं वो नहीं देने आपको। आपको हमारे चैनल पे वीडियो मिल जाएगी अगर वो देखनी हो तो कौन से फूड नहीं देने चाहिए। जो भी देने वाले होते हैं वो अगर आप उनको हद से ज़्यादा दे रहे हो, यानी समझो अगर आप एक दो टाइम दे रहे हो या तीन टाइम दे रहे हो तो उसके बदले पाँच टाइम कर दिया आपने, तो ओबेसिटी की प्रॉब्लम Labrador में काफ़ी ज़्यादा देखी गई है कि ये जल्दी से वेट गेन कर लेते हैं। तो इसके लिए क्या करना है, आपको ओवर फीडिंग नहीं करनी है। जितना उसको डाइट जो है प्रॉपर बनाए उसी टाइम से दीजिए, ज़्यादा फीड मत कीजिए। उसके बाद आपको उसकी एक्सरसाइज पे ध्यान देना होगा। अब एक्सरसाइज से क्या होगा कि उसका जो वेट गेन की प्रॉब्लम है वो रुक रुक सकती है, या फिर भूख नहीं लग रही हो तो वो भी लग सकती है। इससे कई सारे बेनिफिट्स होते हैं, वो अपने वे में होते हैं। लेकिन कुछ भी हो जाए एक्सरसाइज देनी है। एक्सरसाइज में आप उनको पंद्रह मिनट या बीस मिनट वॉकिंग पे ले जा सकते हो रोज़। साथ साथ उनके साथ जो फैच आता है बॉल खेल सकते हो, या फिर कोई भी ऐसी एक्टिविटी जिसमें वो फिज़िकली एक्टिव रहे। इससे ओवरवेट की प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। और ओवरवेट के कारण कई बार हेल्थ डिजीज़ भी होते हैं और एक्सरसाइज ना देने से भी हेल्थ डिजीज़ हो सकते हैं। तो अगर आप ये दे दोगे तो इनडायरेक्टली आपकी दोनों प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब एक प्रॉब्लम ऐसी भी आ जाती है जो बोलते हैं हमारा डॉग ज़्यादा फ्रेंडली हो जाता है। कुछ लोगों को फ्रेंडली नहीं चाहिए होता है और कुछ लोगों को ज़्यादा फ्रेंडली चाहिए होता है। तो ये उन लोगों के लिए प्रॉब्लम है जिनको ज़्यादा फ्रेंडली नहीं चाहिए। तो इस मामले में आपको बचपन से ध्यान देना है। ट्रेनिंग थोड़ी एज अ गार्ड डॉग की ट्रेनिंग आप दे सकते हो। ये भी आपको अलर्टिंग में ज़्यादा बेनिफिट देंगे, जैसे कि कोई भी सस्पिशियस एक्टिविटी होगी तो ज़रूर से अलर्ट करेंगे। इसमें आप जिस तरह से ट्रेनिंग दोगे ये उस तरह से हो जाएगा। अब नेक्स्ट प्रॉब्लम आती है, वो है इनकी ग्रूमिंग के रिलेटेड। अगर आप एक न्यू ओनर हो और आपको ये पता नहीं है कि Labrador के जो हेयर्स है वो काफ़ी ज़्यादा झड़ते हैं शेडिंग सीज़न के दौरान, या फिर नॉर्मली भी थोड़े थोड़े आपको देखने को मिलेंगे, तो इस प्रॉब्लम का एक ही सॉल्यूशन है, वो है इनकी कॉम्ब करना अच्छे से। अगर आप इनकी डेली कॉम्ब करते हो तो जो हेयर्स इनके अटके हुए होते हैं वो निकल जाते हैं, न्यू हेयर्स अच्छे से आते हैं, उनका कोट भी अच्छे से रहता है। साथ साथ अगर आप उनकी बाथिंग पे ध्यान दो तो कई बार इनमें टिक्स के प्रॉब्लम आ सकते हैं। तो बाथिंग अगर रेगुलरली करा रहे हो तो इसके टिक्स की प्रॉब्लम भी निकल जाएगी। साथ साथ उनके ईयर्स ज़रूर से चेकआउट कर लीजिए कि क्लीन है कि नहीं, और जिस तरह से उसके जो पॉज है उनको भी चेक कर लीजिए, क्योंकि उसमें कई बार टिक्स हो सकते हैं। और एक और एडवांस और बेनिफिशियल पॉइंट हमेशा याद रखें, अपने डॉग ब्रीड की डीवॉर्मिंग और वैक्सीनेशन ज़रूर से कराएं। इससे आपके डॉग ब्रीड की जो 90% ऑफ लाइफ सेव हो जाएगी और काफ़ी कुछ बेनिफिट्स आपको देखने को मिलेंगे आगे चल के, उसको डिजीज़ भी नहीं होगी जल्दी से। तो ये कुछ कॉमन प्रॉब्लम्स थी जो न्यू ओनर्स फेस करते हैं और कई लोगों को पता नहीं होता है, और इनके सॉल्यूशन भी मैंने दिए हैं। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। कोई और डॉग ब्रीड पे वीडियो चाहिए तो ज़रूर से कमेंट करके बताएं, मैं जल्द से जल्द लाने की कोशिश करूँगा। इस वीडियो को अभी के लिए लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलता हूँ मैं आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।